देखे पहली बात तो रेलवे का पूरी तरीके से प्राइविटाइजेशन हो गया और जहां तक गरीबों की बात है गरीबों के लिए काम तो लालू जी ने किया है जब रेल मंत्री थे हर बजट में जो है किराया कम करते थे लालू जी रेलवे को जो है मुनाफ़ा जो है 90,000 कर ओर दिलाया गया और मुनाफर के बाद जूद भी आप देखेगा कई प्रकार के जो ट्रेन जो गरीब AC में सफर नहीं कर पाता था उनके लिए गरीब रत जैसा ट्रेन जो है लालू जी ने चलाने का काम किया ताकि गरीब से गरीब व्यक्ती भी AC में सफर कर सके तो लाल इक्सिडेंट ट्रेन का समय पर जरूर होता है। कितनी घटनाय हुई है ट्रेन को तर्य वाज़ाज से कहा हैं। कि एक खास तब का है जो स्लीपर सिल के तरह काम कर रहा है। पूल भी उखार रहा है हमों I nha ट्रेनों का एक्सिडेंट करा देने हैं, सब कुछ करा देने हैं, तो लोग बैठा कहला सत्ता हूं, पकड़े, कौन है चोर, कौन है दोशी, कहले पकड़े हैं, खाली बयान बांजी करने से हैं, फुछ नहीं हुआ है, अप एक बात समझ जईए, जद्यू पाटी का चरत्री ह है, यह लोग जाती उनमाद जो है, पैदा कराते हैं, एक नेता से कुछ बोलवाते हैं, दूसरे नेता से कुछ बोलवाते हैं, इन लोगों का चाल चरितर हैं, हम लोग सकरात्मक लोग हैं, यह लोग नकरात्मक लोग हैं, नकरात्मक बात करते हैं, लोग तंतर में भाई, क उत्पे होनीआ चाहिए न सकरात्मक्झरचा होनीची क्यों नहीं एक लोग अश्डोग च्वधरी और ये भीयार सरकार की जितने मंत्री हैं ये चरचा करते कि बुम्यार समाज के कितने लोग बेरुजगार हैं, उनका नौकरी कैसी दी जाए, पिछडे समाज के हों, दलित समाज के हों, या अलपचक्यक हों, इन लोगों में बेरुजगारी कितनी है, इस पे ना चर्चा होनी चाहिए, कि उनकी आर्तिक स्तिति कैसी है, उनकी आर्तिक स् क्या लेना देना कोई समाज आगे बढ़ानी बढ़ा परहा लिखा निखा नोकरी मिली निमिली इसे इनको कुछ लेना देना नहीं